Hello everyone, welcome back to our channel of Little Master Public School. Today I am going to teach chapter number 8 of science subject for the class 6th which is body movements. Body movements मतलब हम जो भी छोटी से बड़ी, छोटी से छोटी या फिर बड़े से बड़े काम करते हैं तो उसमें हमें क्या इन्वॉल्व होता है हमारा बॉडी मूवमेंट। ओके, जैसे हम चलते हैं, दौड़ते हैं, fly, jump, creep, crawl, swim, eating, okay, sleeping, जो भी एक्टिविटी करते हैं A to Z day day to day, तो उसे कहते हैं हम body movement. Human body and its movements. Okay, sorry, human body and its movement. Human body में क्या क्या हम मूवमेंट करते हैं, तो हम हमारे जहाँ पे जॉइंट्स है, हैंड्स है, यहाँ तक कि हम अपनी आइज़ भी झपकाते हैं, वैसे ब्लिंक करते हैं, तो भी हमारा एक तरह से क्या है, मूवमेंट है। आपको अगर एक एक्टिविटी समझनी है तो आप देखना, आपने जो ये एल्बो है, एल्बो के साइड पे एक स्टिक, मजबूत स्टिक बांध देना दोनों साइड से, जैसे इस ने किया है, और फिर अपने हैंड को मोड़ के देखना, फोल्ड करके देखना, वो फोल्ड होगा नहीं। तो इस तरह से हमें इस चैप्टर में जॉइंट्स के जॉइंट्स भी पढ़ने हैं, उसके मूवमेंट्स भी पढ़ने हैं। तो फर्स्ट टॉपिक है हमारा जॉइंट्स। तो जॉइंट्स क्या होते हैं, तो जहाँ पे हम अपने बॉडी पार्ट्स को मूव कर सकते हैं, like elbow, shoulder, neck etcetera. तो ऐसे मतलब जहाँ से हम मूव कर पा रहे हैं, तो ऐसे पा, पार्ट को क्या कहेंगे हम, जॉइंट्स। ओके, जैसे कि यहाँ पे देखो एक एक्टिविटी है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट्स। किस तरह ऊपर वाले पार्ट में क्या रखा है, बाउल रखा है, सेंटर वाले पार्ट में बॉल और नीचे पेपर से सिलेंडर बना है। पेपर से सिलेंडर बना के उसके ऊपर बॉल रखना है और ऊपर बाउल रख देना, फिर देखना है वो मूव होता है कि नहीं। अब जॉइंट्स में भी जॉइंट्स के टाइप्स हैं, क्या है, पियोटल जॉइंट। पियोटल जॉइंट क्या होता है, तो the joint where our neck joins the head, it's a pivotal joint. मतलब कि कौन सा जॉइंट, जहाँ से हमारा नेक मतलब हमारी गर्दन हमारे सर हेड से जॉइंट होती है, तो वो वाले जॉइंट को क्या कहते हैं, पियोटल जॉइंट। ओके, नेक्स्ट क्या है, हाइजीन जॉइंट। मतलब जहाँ से हम ओपन एंड क्लोज, मतलब जिस तरह हमारा डोर ओपन और क्लोज होता है उसी तरह हम ओपन और क्लोज कर सकते हैं, ऐसे पार्ट्स को क्या कहते हैं, हाइजीन हाइजीन जॉइंट्स। जैसे कि हम अगर अपना माउथ खोल बंद कर सकते हैं, आ आ ऐसे करते हैं तो वो क्या होगा? Hygiene joints. Okay, next activity कर लेना फिक्स्ड जॉइंट। फिक्स्ड जॉइंट में क्या होता है कि some joints between bones in our head are different from those we have discuss so far. The bones can not move at the joint. मतलब कुछ कुछ बोन्स होती है जो मूव नहीं करती है। जैसे कि जहाँ से हमारा जॉइंट है हम वहाँ से ही मूव कर पाएँगे, लेकिन जहाँ से हमारा जॉइंट्स नहीं है हम वहाँ से अगर मूव करने की कोशिश करेंगे तो हमारे जो बोन्स है वो क्या हो जाएँगे, ब्रेक हो जाएँगे। ओके, तो इस तरह के बोन्स को या फिर जॉइंट्स को क्या बोलते हैं, फिक्स्ड जॉइंट। नेक्स्ट आता है स्केलेटॉन। स्केलेटॉन क्या होता है, जो ये हार्ड पिंजर दिख रहा है आपको, इसे कहते हैं स्केलेटॉन। ओके, ये पूरा स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, स्केलेटॉन। ओके, जिसमें हमारी सिर्फ बोन्स दिखती है। तो हमारे एक स्केलेटॉन में कितनी बोन्स होती है, 206। ओके, नाउ हम मतलब जब एक्सरे कराते हैं तो हमारी जो ये मसल्स वगैरह होती, नर्स नस वगैरह होती, वो सब एक्सरे में नहीं आती है, सिर्फ हमारी ये बोन्स ही एक्सरे में दिखाई देती है। ओके, तो हमने कभी मतलब आपने आपके घर में या फिर किसी का एक्सरे हुआ हो तो आपने वहाँ पे ऑब्जर्व किया ही होगा। ओके, अब उसमें कार्पल्स क्या होता है, तो जो छोटी छोटी हड्डियाँ होती है, जैसे हमारे हैंड की, देखा होगा आपने, हैंड हमारी जो फिंगर्स होते हैं हम उसको मोड़ सकते हैं, मतलब फोल्ड कर सकते हैं, तो वहाँ पे क्या है, स्मॉल साइज़ की बोन्स है। तो इस तरह की स्मॉल साइज़ की बोन्स को क्या कहते हैं, कार्पल्स। ओके, नेक्स्ट क्या है, ये हमारा देखो the rib cage, इसे यहाँ मतलब ये हमारा फेफड़ा है। क्या है, फेफड़ा है, जहाँ पे हमारा हार्ट सेफ रहता है। इस तरह के स्ट्रक्चर से हमारा जो हार्ट है एकदम सेफ रहता है। This is called the mid rib. ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, इसे कहते हैं rib cage. There are twelve rib on each side of chest, मतलब चेस्ट के दोनों साइड ट्वेल्व रिब है। और ये क्या करती है, हमारे इनसाइड बॉडी को सेफ करती है, प्रोटेक्ट रखती है। ओके, अब इसे कहते हैं बैकबोन, मतलब हमारी जो पीछे की हड्डी, मतलब रीढ़ की हड्डी है वो, ठीक है। अगर ये नहीं होती तो हम उठ बैठ चल फिर नहीं सकते थे, इसकी वजह से ही हम हर प्रोसेस कर सकते हैं। हमारी जो सबसे मजबूत स्ट्रॉन्ग बोन है वो यही है, बैक बोन। ओके, इसी की वजह से हम नीचे मुड़ पाते हैं। नेक्स्ट शोल्डर बोन्स क्या होते हैं, तो आपने देखा होगा शोल्डर से और हैंड का जो जॉइंट होता है तो उस साइड का बोन भी बहुत ही स्ट्रांग होते हैं।
नेक्स्ट क्या है? पेल्विक बोन। तो पेल्विक बोन जो हमारे स्टोमक के नीचे वाले बोन होते हैं, स्टोमक के नीचे जो भी बोन्स होते हैं उसे कहते हैं। स्टोमक और लेग के बीच में जो हमारे बोन्स होते हैं उसे पेल्विक बोन्स कहते हैं। अब इसे देखो आप, इसे कहते हैं the skull is made of many bones join together, it encloses and protects a very important part of the body, the brain. मतलब देखो यहाँ पे जो ये खोपड़ी है, क्या बोलते हैं इसको, खोपड़ी, ठीक है, लेकिन इसे स्कल बोलते हैं इंग्लिश में। ओके, तो यहाँ पे हमारा जो ब्रेन है वो शेफ रहता है। ओके, नाउ नेक्स्ट क्या है, कार्टिलेज किसे कहते हैं? तो cartilage some additional parts of skeleton that are not are hard as the bones and which can be bent, there these are called cartilage. मतलब कि हमारे कई कई पार्ट्स ऐसे हैं जिनमें बोन्स है लेकिन वो बेंट हो पाती है, it can bent. Okay, तो इस तरह के बॉडी पार्ट को कहते हैं कार्टिलेज। जैसे अगर हम ईयर की बात करें, हमारे ईयर में बोन्स है लेकिन वो मूव कर लेती है, मतलब हमने देखा होगा कि हमारा कान कोई अगर इस तरह करके फोल्ड करता है या मरोड़ता है तो हमारा कान मुड़ जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ की जो बोन है वो इतनी हार्ड नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्या है, मसिल्स। मसिल्स आपने देखे होंगे कि आप जिस तरह हैंड को मूव करते हो, जिस तरह से नीचे मतलब अपने हाथ को, हैंड को डाउन साइड करोगे तो आपकी जो अपर साइड की मसल्स है वहाँ खाली हो जाएगा, मतलब ब्लैंक हो जाएगा। और जैसे ही आप उसे मतलब स्ट्रांगली उसे वैसे ऊपर साइड अपर साइड लोगे तो वहाँ पे वो फूल जाएगा। ओके, तो ये चीज़ आपने ज़्यादातर बॉयज़ में या देखी होगी जो ज़्यादा जिम्स वगैरह ज्वाइन करते हैं, तो जिससे उनकी जो मसल्स है वो स्ट्रांग हो जाती है। अब क्या है, गेट ऑफ एनिमल्स, मतलब एनिमल्स में मूवमेंट कैसा होता है। तो फर्स्ट ऑफ आता है अर्थवॉर्म। इस तरह मतलब इसे ये इस तरह का जो हमने इंसेक्ट देखा है ये वो किस तरह चलता है। तो ये वाला इंसेक्ट क्या है, वो उसके पास बोन होती नहीं है। Earthworm does not have bones. ये कैसे चलता है? It has muscles which help to extend and shorten the body. इसके अंदर मसल्स है जो उसको आगे से और पीछे से क्या करती है, एक्सटेंड करती है और छोटी बनाती है। ओके, उसकी, उसके थ्रू ही वो मूव कर पाते हैं। नेक्स्ट क्या है, शेल। शेल क्या है, देखो ये जो इसका ऊपर ये, ये वाला पार्ट दिख रहा है, ये वाला पार्ट, ओके, तो ये वाला पार्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, बाकी वो स्ट्रॉन्ग होता नहीं है। तो जो स्ट्रॉन्ग वाला पार्ट है उसे कहते हैं shell and it is the outer skeleton. मतलब जिस तरह हमारे में हड्डी होती है, बोन होते हैं, वैसे ही इसके लिए ये है, ठीक है, स्नेल में। But is not made of bones, मतलब ये बोन की, बोन से नहीं बना है। जिस तरह हमने देखा होगा शंख, ओके, शंख जिस तरह होता है सेम वैसा ही ये इसके, अ, स्नेल के शेल होते हैं। The shell is single unit and does not help it moving from place to place. It has be dragged alone, मतलब कि वो उसको हमेशा लेके ही चलता है, कभी उसको अकेला छोड़ता नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्या है? कॉकरोच। कॉकरोच में क्या है? तो कॉकरोच आपने देखा होगा, it can fly and it can walk. There are two pairs of wing attach to the body behind head. मतलब हेड के पीछे उसको टू पार्ट्स ऑफ, uh, विंग्स दिए गए जिससे कि वो फ्लाई कर पाता है। Cockroach have distinct muscle, those near the legs move leg to walking, the muscles move the wings when the cockroach flies. अब इसमें कॉकरोच वॉक, वो चल भी पाते हैं। They have three pairs of leg. This the body is covered with the harder outer skeleton. This outer skeleton is made of number, मतलब कि इसमें भी बोन्स, मतलब जो इनका स्ट्रक्चर होता है वो थोड़ा हार्ड रहता है। बर्ड्स, बर्ड्स की भी क्या होती है, बोन्स होती है, ओके, इसीलिए वो लोग फ्लाई कर पाते हैं, वॉक कर पाते हैं। Some birds like ducks and swan also swim in water. The birds can fly because their bodies are well suited in for flying. Their bones are hollow and light, मतलब उनकी जो बोन्स होती है वो उतनी हैवी नहीं होती, लाइट रहती है। नेक्स्ट आता है फिश। फिश का शेप आपने देखा ही होगा, वो थोड़ा शेप इस तरह रहता है जिससे कि वो, अ, वाटर में अपना रास्ता बना सके और आगे तैर सके। तो क्या होता है, the head and tail of the fish are smaller than the middle portion of the body. The body tapers at both ends. This body shape is called streamlined. मतलब जो फिश का आगे साइड का और बैक साइड का, अ, स्ट्रक्चर होता है तो उस स्ट्रक्चर को कहते हैं स्ट्रीमलाइंड। आपने देखा होगा आगे साइड और पीछे साइड का स्ट्रक्चर थोड़ा ऐसे, अ, ट्रायंगल शेप का होगा और जो सेंटर का है वो बिग साइज होगा। ओके, तो उनके जो बैक साइड होती है उसी के थ्रू वो लोग क्या कर पाते हैं, स्विम कर पाते हैं। Now next topic, how do snakes move. Okay, snake move कैसे करते हैं? तो the snakes body curves into many loops. Each loop of the snake give a forward push by presenting by pressing against the ground.
Snake have a long backbone. जैसे हमारी एक बैकबोन होती है वैसे ही स्नेक में भी एक मतलब कि जो बोन्स होती वो नहीं होती, सिर्फ एक बैकबोन होती है जिसके थ्रू वो लोग मूव कर पाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्या है, यही लास्ट था टॉपिक हमारा स्नेक के ऊपर, तो आप याद रखना, ठीक है। Snake have long backbone, they have many tiny muscles, they are connected to each other even though they are far from one another. Muscles also interconnect the backbone, मतलब वो आपस में ही अंदर से जुड़ी रहती है। ओके, तो यहाँ पे हो जाता है आपका chapter finish. Okay then, thank you for watching this video.